हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम 29 दिसंबर को हुए ctet 2021 paper 1 के फुल 30 क्वेश्चंस ईवीएस के करेंगे। तो दोस्तों, आपका पहला क्वेश्चन आया था, कक्षा पाँचवीं में किसका वन अध्याय पर चर्चा करते हुए शिक्षक ने सूर्यमणि का एक सच्चा किस्सा सुनाया जिसने तोरंग नामक एक केंद्र की शुरुआत की थी। तो आपका पहले का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए और डी, भूमि और आजीविका के मुद्दे, कुडुक संस्कृति के मुद्दे या समस्याएं। आपका सेकंड क्वेश्चन आया था, the spirit of team work is learned from which of the following. Team work की भावना निम्नलिखित में से किससे सीखी जाती है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, परिवार, समाज और खेल, फैमिली, सोसाइटी एंड स्पोर्ट्स। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, which of the following is not a social insect. निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक कीट नहीं है? तो आपका थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, बीटल, इसको भृंग कहते हैं हिंदी में। आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, Valsad town is located in which direction from Hyderabad. Valsad शहर हैदराबाद से किस दिशा में स्थित है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, नॉर्थ वेस्ट। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, which of the following currency used in Abu Dhabi. निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा अबू धाबी में प्रयोग की जाती है? तो आपके पांचवें का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, दिरहम। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, चेराव नृत्य में लोग एक दूसरे के सामने जोड़े में जमीन पर बांस की डंडियां पकड़कर बैठते हैं। जैसे ही ढोल बजता है बांस जमीन पर धंस जाते हैं। नर्तक बांस की डंडियों से अंदर और बाहर कदम रखते हैं और ताल पर नृत्य करते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में चेराव नृत्य किया जाता है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मिजोरम। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, rain water from the roof top was conserved and used for recharge of groundwater. This traditional method was used by which of the following states? छत के ऊपर से वर्षा जल को संरक्षित किया जाता था और भूजल के पुनर्भरण के लिए उपयोग किया जाता है। इस पारंपरिक पद्धति का प्रयोग निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा किया गया था? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, राजस्थान। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, Brahmaputra river flows through which of the following states in India. Brahmaputra नदी भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर बहती है? तो आपका एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश और आसाम।
आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, family plays an important role in socialization of the young generation. In this regard the family is an agency of. परिवार युवा पीढ़ी के समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस संबंध में परिवार एक एजेंसी है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, यह प्राथमिक समाजीकरण, प्राइमरी सोशलाइजेशन। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, many movements have endorsed the need to save the environment. Who among the following played a crucial role in the Chipko Andolan of the nineteen seventies? कई आंदोलनों ने पर्यावरण को बचाने की आवश्यकता का समर्थन किया है। निम्नलिखित में से किसने 1970 के दशक के चिपको आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो आपका टेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, सुंदरलाल बहुगुणा। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात राज्यों में बड़े बांधों के निर्माण के कारण स्वदेशी लोगों को अपने आवासों से बाहर निकलने के लिए मजबूर होना पड़ा। इस तरह के आंदोलन को कहा जाता है। तो आपका इलेवेंथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, हम पके हुए भोजन को लंबे समय तक खुला या बिना प्रशीतित नहीं छोड़ना चाहिए। पके हुए भोजन के खराब होने के लिए कौन से एजेंट जिम्मेदार हैं? आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, बैक्टीरिया। आपका थर्टींथ क्वेश्चन आया था, प्रत्येक पैक किए गए खाद्य पदार्थ पर पैकिंग की तारीख अंकित होती है क्योंकि, तो आपका थर्टींथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए, बी, सी और डी। प्रत्येक खाद्य पदार्थ का अपना जीवन होता है। खाद्य पदार्थों के प्रसंस्करण और पैकेजिंग के दौरान कुछ परिरक्षकों का उपयोग किया जाता है। एक निश्चित अवधि के बाद इसमें कुछ रोगजनक खराब होने के लिए विकसित होते हैं। हमें एक्सपायर्ड खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, मच्छरों के प्रसार को रोकने के लिए कई तरीकों का सुझाव दिया जाता है। एक ऐसी विधि का पता लगाएं जो निम्नलिखित में से मच्छरों के प्रजनन की जांच नहीं करती है। तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मच्छरदानी का प्रयोग। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, डॉक्टर डायरिया के रोगियों को सलाह देते हैं कि एक चुटकी नमक और चीनी के साथ उबला और ठंडा पानी खूब पिएं, क्योंकि, तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, केवल बी और सी। चीनी और नमक के संयोजन को आसानी से अवशोषित किया जा सकता है। उबलता पानी पानी को रोगाणु मुक्त बनाता है।
आपका सिक्सटीन्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा तीसरी में एक शिक्षक जोसफ हम हम जो खाना खाते हैं अध्याय पढ़ाते समय विद्यार्थियों से इस बात पर चर्चा करने के लिए कहते हैं कि उन्होंने कल क्या खाया, इस चर्चा का उद्देश्य क्या है? तो आपका सिक्सटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, खाद्य विविधता पर पहलुओं को साझा करना। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा चार अध्याय पाँच Antea and the honey bees में अनीता कुशवाहा की एक सच्ची कहानी उन्हें एक गर्ल स्टार के रूप में उजागर करते हुए सुनाई गई है। ऐसी पहल का सबसे उपयुक्त उद्देश्य क्या है? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। बालिका शक्ति दिखाना गतिशील है और समानता और सशक्तिकरण के बारे में बहुत कुछ बताता है। Showing girls power is dynamic and speaks volume about equality and empowerment. आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, चौथी कक्षा में the world in my home के अध्याय में अक्षय की कहानी बताती है कि कैसे उसकी दादी उसे अनिल के घर खाने पीने से मना करती है। इस कहानी से बच्चे क्या महत्वपूर्ण संदेश सीखते हैं? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा। जातिगत भेदभाव और अस्पृश्यता का अस्तित्व, existence of caste discrimination and untouchability. आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ईवीएस में सहकर्मी मूल्यांकन को परिभाषित करता है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। यह जोड़े या समूहों में अन्य छात्रों का आकलन करने वाले छात्रों पर केंद्रित है। It focuses on students assessing other students in pair और इन ग्रुप्स। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, तीसरी कक्षा के अध्याय वर्क we do में दीपाली की कहानी पर ध्यान केंद्रित करना है। तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। घरेलू कार्यों में जेंडर पूर्वाग्रह की अवधारणा, the concept of gender bias in household work. आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, मौखिक इतिहास समाज के विशिष्ट समूहों के अनुभवों को समेटने का एक महत्वपूर्ण साधन है। इस संदर्भ में उस कथन को इंगित करें जो इसके उपयोग को सर्वोत्तम रूप से दर्शाता है। तो आपका 21 का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। शिक्षक छात्रों से स्वतंत्रता संग्राम के बारे में दादा दादी के अनुभव एकत्र करने के लिए कहते हैं। आपका 22 क्वेश्चन आया था, अंतरिक्ष को समझने के लिए एक छात्र के लिए मानचित्रण कौशल आवश्यक है। सुझाव दें कि मानचित्रों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो आपका 22 का ऑप्शन दूसरा करेक्ट हो जाएगा, बी एंड डी। हम वस्तुओं, दीवारों, सड़कों आदि को दिखाने के लिए प्रतीकों का उपयोग करते हैं। मानचित्र में उत्तर दिशा ऊपरी हाशिए की ओर होता है, which means कि हमारी जो नॉर्थ होती है वो ऊपर होता है, जो साउथ होता है वो नीचे होता है, जो पूर्व होता है ये हमारा राइट हैंड साइड होता है और जो हमारा पश्चिम होता है वो हमारा लेफ्ट हैंड साइड होता है। East, west, north and south, इस तरह हम डायरेक्शन पता करते हैं। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, पानी की कमी के मुद्दे और किसी भी क्षेत्र पर इसके प्रभाव पर चर्चा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अच्छा संसाधन है? तो आपका ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस सीखने वाले छात्रों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्र सर्पिल तरीके से सीखते हैं। प्रत्येक छात्र एक अद्वितीय व्यक्ति होता है, वह अपने तरीके से सीखता है और परिस्थितियों का जवाब देता है। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, छात्रों के सीखने का आकलन करने के लिए पोर्टफोलियो एक महत्वपूर्ण मूल्यांकन उपकरण है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पोर्टफोलियो को अधिक उपयुक्त तरीके से परिभाषित करता है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। समय की अवधि में एक छात्र के काम का संग्रह आमतौर पर दिन प्रतिदिन के कार्य या छात्र के सर्वोत्तम कार्य का चयन। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, संघर्ष के मुद्दे अक्सर कक्षा में सामने आते हैं। एक शिक्षक के रूप में जब कोई छात्र सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दे को चर्चा के लिए लाता है तो आप कैसे प्रतिक्रिया देंगे? तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। छात्र से कहें कि वह अपना अनुभव साझा करे और कक्षा में उसे संबोधित करने का प्रयास करें। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, एक शिक्षिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी पौधों के बारे में समझ विकसित करें। निम्नलिखित में से उसे क्या करने की आवश्यकता है? आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन तीसरा करेक्ट हो जाएगा। छात्रों को अपने साथ स्कूल के बगीचे में जाने के लिए कहती है और सभी पौधों की पहचान करने को बोलती हैं। आपका ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आया था, फराह कक्षा तीसरी के छात्रों को संचार के साधन विषय पढ़ाते समय शिक्षार्थियों के बीच पूछताछ को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से किस रणनीति का उपयोग करती है? तो आपका ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा।
ए एंड सी। छात्रों को संचार के साधनों के चित्र एकत्रित करने और वर्गीकृत करने के लिए कहते हैं। छात्रों को संचार के साधनों के अपने अनुभव बताने के लिए कहता है और उनके साथ चर्चा करता है। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, कक्षा तीसरी के अध्याय फ्लाइंग हाई में पक्षियों के विषय पर चर्चा करते हुए एक शिक्षिका टीना छात्रों से अपने परिवेश में पक्षियों और उनकी विशेषताओं का निरीक्षण करने के लिए कहती है। इस गतिविधि का उद्देश्य है, तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। पक्षियों में छात्रों की रुचि विकसित करें, develop interest of students in birds. आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, ईवीएस शिक्षिका सीमा ने छात्रों से अपने चारों ओर धातु की कलम, स्टील की चम्मच, प्लास्टिक की चम्मच जैसी वस्तुओं को इकट्ठा करने के लिए कहा और वस्तुओं को एक एक करके पानी की बाल्टी में डालकर देखें कि वे तैरती हैं या डूबती हैं। छात्रों ने उससे पूछा कि स्टील का चम्मच क्यों डूबता है लेकिन प्लास्टिक का चम्मच तैरता रहता है। उससे उन्हें समझाने के लिए घनत्व का परिचय देना आवश्यक नहीं समझा, क्योंकि तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। वे घनत्व के बारे में वैकल्पिक अवधारणाएं बनाते हैं। They form alternate conceptions about density. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें।
तो दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन आया था, कुडुख कहाँ के लोगों की बोलचाल की भाषा है? तो आपका फर्स्ट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, झारखंड। कुडुख झारखंड के लोगों की बोलचाल की भाषा है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका दूसरा क्वेश्चन डायरेक्शन बेस्ड आया था। तो आपका क्वेश्चन दिया गया था, आपका घर एक्स पर स्थित है जहां आपका विद्यालय वाई पर स्थित है। यद्यपि आपका विद्यालय ठीक सामने है परंतु बीच में व्यस्त राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हैं, इसलिए आप पहले ठीक उत्तर में 100 मीटर दूर जाते हैं, फिर ठीक पश्चिम में 75 मीटर लंबा सुरंग पथ पार करते हैं और अंत में आप 100 मीटर दूरी पर ठीक दक्षिण में वाई पर अपने विद्यालय पहुंचते हैं। वाई पर विद्यालय के सापेक्ष एक्स पर आपका घर कहाँ स्थित है? तो आपका सेकंड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, 75 मीटर ठीक पूर्व में। आपका थर्ड क्वेश्चन आया था, कोई रेलगाड़ी नागरकोइल से 5 जून 2020 को प्रातः 4:15 बजे स्टेशन छोड़कर 7 जून 2020 को प्रातः 3:15 बजे गांधीधाम पहुंचती है। रेलगाड़ी द्वारा चली गई दूरी 2640 किलोमीटर है। यात्रा की अवधि में रेलगाड़ी की औसत चाल किलोमीटर पर घंटा में लगभग डैश है। तो आपका थर्ड का ऑप्शन 56 करेक्ट हो जाएगा।
आपको इसमें एवरेज स्पीड फाइंड करनी थी, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. आपका फोर्थ क्वेश्चन आया था, बिहार के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन प्रारंभ करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी है? तो आपका फोर्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अक्टूबर से दिसंबर। आपका फिफ्थ क्वेश्चन आया था, वेलक्रो का उपयोग बहुत सी चीज़ों को एक दूसरे के साथ चिपकाने में किया जाता है। निम्नलिखित में से किसने प्रकृति से प्रेरणा लेकर वेलक्रो को बनाया था? तो आपका फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, जॉर्ज मिंस्ट्रल। आपका सिक्स्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन भारत का संघ शासित प्रदेश है? तो आपका सिक्स्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, जम्मू और कश्मीर। आपका सेवेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश के नीचे दिए गए राज्यों में से किसमें एल्युमिनियम की खान है? तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, उड़ीसा। आपका एट्थ क्वेश्चन आया था, ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, यह लिपि डैश पर आधारित होती है। तो आपका एट्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, छः बिंदुओं। आपका नाइन्थ क्वेश्चन आया था, प्याज की फसल उगाने के लिए कई तरह के कार्य करने होते हैं। नीचे दिए गए चरणों पर विचार कीजिए और वह विकल्प चुनिए जिनमें, जिसमें इन चरणों को सही क्रम में दिया गया है। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ए सी डी ई बी। मृदा को खोदकर नरम बनाना, उसके बाद बीज बोना, उसके बाद खरपतवार हटाना, उसके बाद प्याज को उखाड़ कर निकालना और उसके बाद प्याज के ऊपर की सूखी पत्तियों को काटना। आपका टेंथ क्वेश्चन आया था, हमारे देश में एक स्थान है जिसे शीत मरुस्थल कहते हैं। यह क्षेत्र ऊंचा, सूखा और समतल है। यह क्षेत्र कहाँ स्थित है? आपका टेंथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, लेह लद्दाख। आपका इलेवेंथ क्वेश्चन आया था, नीचे दिए गए फलों और सब्जियों में से उन्हें चुनिए जिनमें बीज होते हैं। करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, प्याज, नाशपाती, आलू, टमाटर। तो आपका इलेवेंथ का करेक्ट ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा, करेला, खीरा, चीकू, भिंडी, नाशपाती और टमाटर। आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन आया था, नीचे दिया गया कौन सा जंतु भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है? यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं में सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टे लटककर सोकर बिताता है और उसी वृक्ष की पत्तियों को खाता है। इस जंतु की औसत आयु चालीस वर्ष है तथा अपने पूरे जीवन में यह मुश्किल से आठ वृक्षों पर ही घूमता है। तो आपका ट्वेल्थ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा, स्लॉथ। आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन आया था, हमारी पृथ्वी ग्लोब की भांति गोल है। वास्तव में पृथ्वी पर ऊपर या नीचे कुछ नहीं होता, यह सब सापेक्ष है। हम भारत के लोग वास्तव में पृथ्वी के पृष्ठ पर नीचे दिए गए जिस देश के लोगों के सापेक्ष उल्टे खड़े हैं वह देश कौन सा है? तो आपका फोर्टीन्थ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अर्जेंटीना। आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन आया था, अपने खेतों से अधिक उपज प्राप्त करने के लिए कोई कोई किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का आधिक्य में उपयोग करके खेतों में बार बार धान की फसल उगा रहा है। इस नित्य प्रयोग से उसके खेतों की मिट्टी डैश बन जाएगी। तो आपका फिफ्टींथ का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। अंततः किसी भी फसल को उगाने के लिए अनुपयुक्त। आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से कौन सा समूह ईवीएस पाठ्यक्रम में सुझाई गई छह थीमों में से चार को सही ढंग से प्रस्तुत करता है? तो आपका सिक्सटींथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, परिवार और दोस्त, पानी, भोजन और यात्रा। आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन आया था, शिक्षार्थी के पोर्टफोलियो बनाने के लिए अच्छे तरीके क्या हैं? तो आपका सेवनटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, ए, सी और डी। एक विशिष्ट कारण के आधार पर पोर्टफोलियो में शामिल किए जाने वाले काम का चयन करना, छात्र से अपने काम का चयन करवाना और उसको अपने पोर्टफोलियो में शामिल करवाना, एक समय अवधि में छात्रों के कामों के विभिन्न स्तरों को एकत्र करना। आपका एटीन्थ क्वेश्चन आया था, एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा ईवीएस के पाठ्यक्रम के बारे में सही है? तो आपका एटीन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। ईवीएस का पाठ्यक्रम विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा का एकीकरण है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन आया था, एक ईवीएस शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को पड़ोस में इस्तेमाल इस्तेमाल होने वाले विभिन्न ईंधनों पर एक सर्वेक्षण करने को कहता है। इस सर्वेक्षण के संचालन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया कौशल विकसित की जा सकती है? तो आपका नाइनटीन्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, रिकॉर्डिंग और सुनने के कौशल। आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन आया था, सीखने के लिए सतत आकलन के आवश्यक तत्व क्या हैं? तो आपका ट्वेंटियथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, केवल बी और सी। इसे सीखने की स्थिति में निहित किया जाना चाहिए। यह शिक्षकों को उनकी शिक्षण अधिगम विधि को समायोजित करने की गुंजाइश प्रदान करता है। आपका ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन आया था, कुणाल ने कपड़ों की बंधेज की रंगाई पर कार्यशाला करने के लिए अपने विद्यालय में एक स्थानीय कारीगर को आमंत्रित किया। स्थानीय कारीगर को आमंत्रित आमंत्रित करने के उद्देश्य निम्नलिखित में से इसके अतिरिक्त हैं। तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, शिक्षार्थियों को स्थानीय भाषा सीखने में मदद करना। आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन आया था, मेहर के पास कक्षा में कुछ विद्यार्थी हैं जो प्राकृतिक आपदा के कारण अपने मूल स्थान से विस्थापित हो गए हैं और उन्हें विद्यालय वातावरण में समायोजित करने में समस्या है। एक ईवीएस शिक्षा के रूप में आप, तो आपका ट्वेंटी सेकेंड का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्हें अन्य शिक्षार्थियों के साथ बातचीत करने में मदद करेंगे और उनकी कहानियों को भी साझा करेंगे। आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन आया था, संसाधन के रूप में समुदाय का उपयोग करने का तर्क यह है कि, तो आपका ट्वेंटी थर्ड का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। समुदाय की अपनी बच्चों के अधिगम में हिस्सेदारी होती है और इसमें उन्हें शामिल होने की ज़रूरत है। आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आया था, आरोही ने अपने शिक्षार्थियों को अपनी कक्षा का मानचित्र खींचने बनाने को कहा। यह क्रियाकलाप डैश का विकास करने में सहायक होगा। तो आपका ट्वेंटी फोर्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, अभिविन्यास और सापेक्ष स्थिति की समझ। आपका ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आया था, निम्नलिखित में से क्या पाठचर्या के विकास के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है? तो आपका ट्वेंटी फिफ्थ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, परीक्षा को आसान बनाना। आपका ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आया था, ईवीएस में शिक्षार्थियों के आकलन करते समय बचना होगा। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। आकलन करते समय तकनीक की भाषा, आकलन करते समय तकनीकी भाषा के उपयोग करने से। दोस्तों आप क्वेश्चन में एक बार ज़रूर ध्यान दिया करें, क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो इसमें पूछा गया था आकलन करते समय किससे बचना होगा, इसलिए आपका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, आकलन करते समय तकनीकी भाषा के उपयोग करने से। आपका ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन आया था, रोनाल्ड रॉस के बारे में कक्षा पाँचवीं में कहानी है जिनको 1902 में चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। जब उन्होंने सिकंदराबाद के अस्पताल में काम करते हुए यह खोजा कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं, उन्होंने अपने शब्दों में बताया कि कैसे उन्होंने मच्छरों का पीछा करते हुए समय बिताया, मच्छरों के पेट को खोलने के लिए उसे काटा और उसका सूक्ष्मदर्शी के नीचे अवलोकन किया। रोनाल्ड रॉस की कहानी को ईवीएस में शामिल करने का क्या उद्देश्य होगा? तो आपका ट्वेंटी सेवेंथ का ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए सी डी, शिक्षार्थियों को वैज्ञानिक प्रक्रियाओं के बारे में समझने में मदद करना।
शिक्षार्थियों को विभिन्न खोजों के बारे में अधिक रोमांचक कहानियों को इकट्ठा करने के लिए प्रोत्साहित करना, विज्ञान के इतिहास की सराहना करना। आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन आया था, भूषण अपनी कक्षा द्वितीय की भाषा की कक्षा में थीम यात्रा को एकीकृत कला चाहते हैं। आप किस संसाधन का सुझाव देंगे जो कक्षा में संपादन के लिए सबसे उपयुक्त है? तो आपका ट्वेंटी एट का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, बच्चों के यातायात पर अपने अनुभव। आपका ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन आया था, ईवीएस कक्षा में यात्रा पड़ोस में एक भिखारी लड़के के बारे में अपने अवलोकन को साझा करती है और जानना चाहती है कि उसके माता-पिता उसे स्कूल क्यों नहीं भेजते। एक शिक्षक के रूप में आप शिक्षार्थी को कैसे जवाब देंगे? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ का ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, उसके अवलोकन की सराहना करेंगे और पूरी कक्षा में इस चर्चा को करेंगे। आपका थर्टीएथ क्वेश्चन आया था, खेल और पहेलियाँ ईवीएस के शिक्षण और अधिगम के महत्वपूर्ण हिस्से हैं क्योंकि, तो आपका थर्टीएथ का ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, वे शिक्षार्थियों को अपने आप स्वरूप खोजने देती हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाती रहूँगी। आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और चैनल को शेयर भी कर दिया करें। Thank you for watching the videos.